ये देखिए यहाँ पर मैंने तेईस फंदे लिए हैं, बीस फंदे दस के मल्टीपल से लिए हैं, दो बार दस दस फंदे लिए हैं तो बीस फंदे हो गए, प्लस तीन फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, एक फंदा साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, दो फंदे एज स्टिच के लिए, तो तेईस फंदे हो गए। ये बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रो सीधी साइड। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन। आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली, एक फंदा सीधा, जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे बुने। ये हमारा दस फंदों का पैटर्न है। देखिए दो चार छः आठ दस। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, एक दो। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एज स्टिच सीधा बना लेंगे। पहली रो कंप्लीट हो गई है। दूसरी रो रॉन्ग साइड सारे फंदे उल्टे उल्टे बनाएंगे। तीसरी रो है और सीधी साइड है, एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। अब दो बार एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो बार एक फंदा सीधा जाई डाली, एक दो, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा बुना। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए दो फंदे सीधे, एक दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो बार एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे वन, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे टू, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा एज it is सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। पांचवी रो सीधी साइड एज it is slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो, दोनों तरफ जाई डालेंगे, एक फंदा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे जाई डाली, एक फंदा सीधा जाई डाली, दो फंदे सीधे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा एज it is सीधा बना लेंगे। तो देखिए पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। सातवीं रो है और सीधी साइड है, एज it is slip करेंगे और स्टार्टिंग में आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, जाई डालेंगे। यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन। तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा स्लिप किया हुआ फंदा ऊपर से पास करेंगे। तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे। ये देखिए आगे के दो, चार और छः फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, तीन फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, जाई डाली। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए लास्ट में एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा। तो देखिए इस रो में स्टार्टिंग में और लास्ट में दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, सेंटर में जितने भी फंदे आएंगे वो तीन फंदों का एक फंदा ही बनाएंगे और एज सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। अब देखिए आठवीं रो कंप्लीट हो गई है और हमारा हाफ पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से यही आठ रो ऊपर रिपीट करेंगे, लेकिन इस पैटर्न को शफल करेंगे। ये वाला पैटर्न यहाँ पर, ये वाला यहाँ पर आएगा। तो देखिए नौवीं रो सीधी साइड एज it slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, पांच फंदे सीधे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो देखिए फिर से एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, जाई डालेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारे दो पैटर्न कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में दो फंदे बचेंगे, एक फंदा सीधा, एज it सीधा बना लेंगे। नौवीं रो कंप्लीट हो गई है। दसवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे।
ग्यारहवीं रो सीधी साइड एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, एक सॉरी यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए फिर से एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, एज सीधा बना लेंगे। ग्यारहवीं रो कंप्लीट हो गई है। बारहवीं रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। अब देखिए तेरह रो है और सीधी साइड है, एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो, जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, दो फंदे सीधे, दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, जाई डाली। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, दो फंदे सीधे, एक दो, जाई डालेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, एज सीधा बना लेंगे। तेरह रो कंप्लीट हो गई है। चौदह रो सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे।
अब देखिए पंद्रह रॉ है और सीधी साइड है। एज स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा, स्लिप किया हुआ फंदा ऊपर से पास करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, जाई डालेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, तीन फंदों का एक फंदा, तीन फंदे सीधे, जाई डाली। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे तो देखिए एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदों का एक फंदा बुनेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा स्लिप किया हुआ फंदा ऊपर से पास करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, जाई डालेंगे। लास्ट में दो फंदे हैं, एक फंदा सीधा, ऐसे सीधा बना लेंगे। पंद्रह रॉ कंप्लीट हो गई है। सोलह रॉ सारे फंदे उल्टे उल्टे बना लेंगे। तो देखिए सोलह रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो ऐसे ही बार बार इसकी वन टू सिक्सटीन रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ कार्डिगन में, Ladies jacket में, लेडीज़ शर्ट में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के सेट में, Shawl में, स्टॉल में। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और हमें बताइए कि आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं। अगर आपको हमारे पैटर्न्स अच्छे लगते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फिर से हाजिर होते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न के साथ। Till then bye bye friend.